हैदराबाद टेस्ट हारने के बाद अब इंडियन टीम को एक के बाद एक बड़ा झटका लगता ही जा रहा है। सबसे पहले अगर बात करें इंडियन टीम के स्टार ऑलराउंडर यानी कि Ravindra Jadeja, तो पहले से ही ये खबर आ चुकी थी कि Ravindra Jadeja हैदराबाद टेस्ट की दूसरी पारी में रनआउट होने के बाद उनका हैमस्ट्रिंग पुल हो गया था, जिसकी वजह से वो सेकंड टेस्ट मुकाबला मिस करने वाले थे। लेकिन अब एक और बड़ा अपडेट सामने आया जिसमें पता चला कि KL rahul भी, यानी कि इंडियन टीम के सबसे मजबूत बल्लेबाज मिडल ऑर्डर के, वो भी अब एक थाई इंजरी की वजह से सेकंड टेस्ट मुकाबले के लिए टीम इंडिया से बाहर हो चुके हैं। अब टीम इंडिया के लिए डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि दोनों ही खिलाड़ी हैदराबाद टेस्ट की पहली पारी में टीम इंडिया के लिए हाईएस्ट रन स्कोरर रहे थे। सबसे पहले Ravindra Jadeja की बात करें तो जहां उन्होंने 87 रन बनाए थे, जबकि KL rahul ने 86 रनों की एक बहुत बेहतरीन पारी खेली थी। इसके अलावा Ravindra Jadeja ने दोनों पारियां मिलाकर टीम इंडिया के लिए 5 विकेट चटकाए थे। ऐसे में जरूर टीम इंडिया ने दोनों खिलाड़ियों को रिप्लेस करने के लिए 3 रिप्लेसमेंट्स अनाउंस कर दिए हैं, लेकिन कोई भी खिलाड़ी इन दोनों खिलाड़ियों को रिप्लेस करने के लिए एक लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट कभी नहीं बन सकता। अब अगर रिप्लेसमेंट की बात करें तो टीम इंडिया ने तुरंत 3 खिलाड़ियों को इंडिया के स्क्वाड में शामिल कर लिया है और वो खिलाड़ी हैं Sarfaraz khan, सौरभ कुमार और वॉशिंगटन सुंदर। अब वैसे लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट्स की बात करें तो जहां KL rahul की जगह या तो Rajat Patidar ले सकते हैं, जिन्हें virat kohli के रिप्लेसमेंट के तौर पर इंडियन टीम में शामिल किया गया था, या फिर दूसरे विकल्प हो सकते हैं Sarfaraz khan, जिन्हें लंबे समय के बाद इंडियन टीम में फाइनली मौका दे दिया गया है। इसके बाद अगर Ravindra Jadeja की बात करें तो या तो टीम इंडिया एक प्रॉपर स्पिन गेंदबाज के तौर पर कुलदीप यादव को टीम में शामिल कर सकती है, या फिर अगर एक like to like replacement team India को चाहिए तो वो हो सकते हैं सौरभ कुमार, जो कि लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाजी करते हैं और मिडिल ऑर्डर में आकर थोड़ी सी बल्लेबाजी भी आपको करके दे सकते हैं। लेकिन इनमें से कोई भी खिलाड़ी एकदम लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट नहीं बन सकता, ना ही KL rahul का और ना ही Ravindra Jadeja का, क्योंकि दोनों खिलाड़ियों के पास जितना एक्सपीरियंस है और जिस तरह से दोनों खिलाड़ियों ने पहले टेस्ट मुकाबले में परफॉर्म किया था, उन्हें रिप्लेस करना किसी भी खिलाड़ी के लिए बिल्कुल आसान नहीं होगा। वहीं अगर इन दोनों खिलाड़ियों के इंजरी अपडेट की बात करें तो फैंस के लिए थोड़ी सी राहत की सांस है, क्योंकि मोस्ट लाइकली KL rahul तीसरा टेस्ट मुकाबला खेलने के लिए अवेलेबल हो सकते हैं, जबकि Ravindra Jadeja अब पूरी टेस्ट सीरीज से बाहर हो सकते हैं। अब अगर Ravindra Jadeja के इंजरी अपडेट की बात करें तो पहले टेस्ट मुकाबले में जब उनका हैमस्ट्रिंग पुल हुआ था तो वो दर्द से बाहर जाते हुए नजर आए थे और अब उनकी इंजरी पर एक बड़ा अपडेट आया है जिसमें पता चला है कि उनकी इंजरी काफी सीरियस हो चुकी है और जब तक अगला कोई अपडेट नहीं आता ऐसा माना जा सकता है कि अब वो पूरी टेस्ट सीरीज से ही टीम इंडिया से बाहर होते हुए नजर आ सकते हैं। अब ऐसे में टीम इंडिया के लिए ये डेफिनेटली बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि जिस तरह से Ravindra Jadeja ने पहले टेस्ट मुकाबले के तीनों डिपार्टमेंट्स में परफॉर्म किया था, सौरभ कुमार या फिर कुलदीप यादव किसी के लिए भी तीनों डिपार्टमेंट्स में उस तरह से परफॉर्म करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। अब ऐसे में KL rahul और Ravindra Jadeja की इन इंजरी अपडेट्स को जानने के बाद आपको क्या लगता है कि कौन से वो प्लेयर्स हो सकते हैं जो इन खिलाड़ियों को रिप्लेस करने के एक आइडियल चॉइस बन सकते हैं? आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियोस के लिए क्रिकेट ज्ञान को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।